गूगल के लिए अलग प्रोजेक्ट निकलता है, गूगल एड्स के लिए अलग प्रोजेक्ट निकलता है, यूट्यूब के लिए अलग प्रोजेक्ट निकलता है। ये सारे प्रोजेक्ट्स इसके अंदर में आते हैं। वहाँ पे प्रोजेक्ट में एनरोल हो सकते हो और पर घंटे का साढ़े चार डॉलर से लेकर पाँच डॉलर या तीन डॉलर अलग अलग प्रोजेक्ट के अलग अलग रिक्वायरमेंट है। मैं
मेरे दोस्त, आज के ज़माने में अगर आपको ज़िंदगी में पैसा कमाना है तो आपको सबसे आसान तरीका होता है, वह होता है ऑनलाइन। ऑनलाइन पैसे कमाने में क्या होता है कि आपको एक रुपये इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं पड़ती, आप अपने हुनर को बेच के पैसे कमा सकते हो। अगर आप ऑफलाइन में कोई दुकान रखते हो तो वहाँ पर आपको प्रोडक्ट बेचना पड़ेगा, लेकिन ऑनलाइन में आपका हुनर, आप खुद चलता फिरता दुकान हो, अपने हुनर को बेचकर आप पैसे कमा सकते हो। ठीक इसी प्रकार आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे शख्स से मिलाने वाला हूं जो freelancing करके पैसे कमाते हैं। जी हाँ, क्योंकि बहुत लोग YouTube पे वीडियो बनाते हैं, ज़रूरी नहीं है कि हर किसी का YouTube channel Grow हो जाए। बहुत सारे फील्ड हैं YouTube पे जहां से आप पैसे कमा सकते हो, और ऐसे एक शख्स हैं जो कि freelancing करके आज बहुत अच्छे पैसे कमाते हैं। आपको आज सारी नॉलेज देंगे freelancing से लेकर कि freelancing में कितना ज़्यादा पैसे हैं, क्या YouTube से ज़्यादा है या फिर YouTube से कम है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। भाई सबसे पहले आप अपने बारे में बताइए कि आप कहाँ से हो और आपका नाम क्या है।
तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखो रोहित भाई, मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि आपने मुझे ऐसा समझा कि अपने चैनल पे मुझे इनवाइट किया। तो फर्स्ट ऑफ ऑल भाई आपको बहुत बहुत धन्यवाद। तो रोहित भाई, मेरा नाम akash रस्तोगी है और मैं उत्तर प्रदेश कानपुर से बिलोंग करता हूँ। मैंने अपनी जर्नी की शुरुआत आज से करीबन ढाई साल पहले करी थी। तो मैं थोड़ा अपने बारे में डिटेल में बताना चाहता हूँ कि मैंने ये सब चा, चालू कहाँ से किया। सो बेसिकली 2015 में जब मैं पास आउट हुआ था, इंटर पास आउट किया था मैंने, तब से लेके 2021 तक मैंने प्राइवेट जॉब करी। मतलब काफ़ी जगह पे मैंने जब अपनी प्राइवेट जॉब की स्टार्टिंग करी थी तो वहाँ पे मैं फ़र्स्ट जॉब जहाँ पे करता था तो मुझे वहाँ पे फाइव थाउजेंड रुपीज़ मिलते थे। मैं एक एयरटेल की फ्रेंचाइजी में जॉब करता था, तो मैं वहाँ पे सुबह नौ बजे जाता था और रात में करीबन नौ साढ़े नौ बजे अपने घर वापस आता था। और पूरा दिन वर्क करने के बाद मुझे एक महीने के बाद पाँच हज़ार रुपये मिलते थे। तो इसी तरीके धीरे धीरे मतलब कि और धीरे धीरे मतलब मैंने अपनी जर्नी को आगे बढ़ाया। मैं कहीं ना कहीं मतलब जॉब करता रहता था क्योंकि मेरी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी। पापा भी काम करते हैं मेरे, मैं भी काम करता हूँ, बट ऐसा था कि मतलब अगर हम दोनों में से कोई एक भी जन अगर काम नहीं करता है तो फिर वहाँ से काम चलेगा नहीं, किसी ना किसी मतलब दोनों ही लोगों को काम बराबर करके ही चलना पड़ेगा। तो इसी तरीके मैं भी काम करता गया करता गया और 2020 में मैं एक कंपनी में ज्वाइन हुआ, तो वहाँ पे सॉफ्टवेयर सेलिंग का मैं काम करता था। जैसे जीएसटी के सॉफ्टवेयर्स नहीं होते, तो मैं उन्हीं तो मैं उन्हीं को सेल्स करता था। वो मार्केट में मुझे जाना होता था, चार्टेड अकाउंटेंट्स के पास जाना होता था, तो वो मुझे उस टाइम पे वहाँ पे मुझे फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ मिलते थे और प्लस जितने सॉफ्टवेयर सेल किए उस हिसाब से इंसेंटिव वगैरह मिलता था मुझे। तो लेकिन क्या हुआ कि 2019 के बाद 20 में लग गया लॉकडाउन वगैरह, तो लॉकडाउन की वजह से बहुत प्रेशर हो गया मेरे ऊपर भी कि भाई अब आपके सॉफ्टवेयर्स नहीं सेल हो रहे हैं तो अब आप क्या करोगे। और वो लोग मुझसे डिमांड भी करने लगे कि भाई हमको पैसा कमा के नहीं दोगे तो हम भी आपको कंपनी में बहुत ज़्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। तो ये चीज़ मेरे ऊपर भी हाँ, कि आपको कंपनी से हटा दिया जाएगा, या तो भाई आप काम करके दो, कुछ पैसे कमा के दो, लाख डेढ़ लाख रुपए, तब तो हम आपको पैसे भी देंगे उसमें से पंद्रह बीस हज़ार रुपये, अदरवाइज़ फिर आपको हटा दिया जाएगा।
कंपनी वाले बोलने लगे।
तो एक दिन वो ऐसा आ ही गया कि उन्होंने मुझे हटा ही दिया, क्योंकि भाई लॉकडाउन के समय पे लोग अपनी दाल रोटी देखेंगे कि भाई पहले सॉफ्टवेयर परचेज करेंगे। तो इसलिए क्या तो इसलिए क्या हुआ कि रोहित भाई फिर उन्होंने क्या किया कि मुझे हटा ही दिया, क्योंकि मेरी सेल्स थी नहीं इतनी, तीस पैंतीस हज़ार मुश्किल से निकल जाती थी।
सही बात है।
तो उन्होंने क्या किया कि भाई जब आप अपनी सैलरी नहीं निकाल पा रहे हो तो फिर आपको रखने से कोई फ़ायदा नहीं, तो उन्होंने मुझे वहाँ से निकाल दिया। तो ये बात है करीबन 2021 के अप्रैल की बात है, ठीक है। तो उसके हम्म।
अच्छा ज़रा हमको एक बात बताइए कि जब आप पाँच हज़ार रुपये पे जॉब कर रहे थे तो उतने टाइम आपकी एज कितनी थी?
हाँ, मेरी एज थी उस टाइम पे मेरे ख्याल से सत्रह वत्रह होगी, सत्रह अठारह।
तो ऐसी क्या मजबूरी हो गई, मतलब आप इतने छोटे उम्र में प्लस टू के बाद आप सीधा कमाने निकल गए? पिताजी आपके क्या करते हैं?
अरे रो, मेरे पिताजी फोटोग्राफर हैं पेशे से। तो अब क्या है ना रोहित भाई, जब से मतलब अ, क्या होता है फ़ोन वगैरह ये सारी चीज़ें चलने लग गई हैं, तब से फोटोग्राफी मतलब एक ऐसा पैशन हो चुका है कि हर कोई एक फोटोग्राफर से फ़ोटो नहीं खिंचवाना चाहता, वो अपने फ़ोन से ही हर एक चीज़ कर लेता है, ठीक है। तो पापा के पास मतलब ऐसा नहीं है कि काम है ही नहीं, मतलब वो भी घर चलाते हैं, संभालते हैं, बट भाई आप समझ रहे हो ना, जब से दुनिया डिजिटल में कन्वर्ट हो चुकी है तो इन सारे लोगों के पास काम कम हो चुका है। फोटोग्राफर्स के पास बहुत ज़्यादा लोग नहीं जाते, बचा कुचा काम वही है मैरिज की मतलब फोटोग्राफी करना, या फिर कोई फंक्शन है, पार्टी ओकेशन है, तो बस वही रह गया है। तो उसकी वजह से क्या है कि मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल बर्डन भी पड़ने लगा था। तो ये तो मैंने आपको बताया कि मैं जॉब करने लगा था 2015 से, लेकिन उससे पहले से ही मैं छोटे छोटे बच्चों को पढ़ाता था। वहाँ दो सौ रुपये तीन सौ रुपये मतलब मुझे मिलते थे, तो उससे मैं अपने कीपैड फ़ोन में रिचार्ज करवा के मतलब इसी तरीके मैनेज करता था। मैंने फिर मतलब मैं एक तरीके से देखा जाए तो मैं हाई स्कूल से ये सारी चीज़ें सीख गया था कि भाई पैसे कैसे कमाने, और सेल्फ डिपेंडेंट हो गया था, अपने पेरेंट्स से मतलब पैसे मांगना बिल्कुल ख़त्म ही कर दिए थे। पाँच रुपये दस रुपये मुझे मिलते थे एक टाइम पे, जब मतलब नाइन्थ और टेंथ में था, बट उसके बाद से मैंने अपने पेरेंट्स से पैसे मांगना बंद ही कर दिए थे।
अच्छा, जब आपके मतलब ये आपने स्टार्ट किया, अपना जॉब छोड़ दिया, उधर कंपनी ने भी आपको निकाल दिया, इधर आपने काफ़ी जॉब छोड़ा, तो आप Freelancing पे जब आए तो आपका तो पहले दिन अर्निंग होना स्टार्ट नहीं हुआ होगा, कितने दिन?
हम्म हम्म। हाँ। हाँ।
और जब हाँ, तो जब अर्निंग स्टार्ट नहीं हुई थी, क्या था जब आपने ब्लॉगिंग शुरू किया था, तब आपके पिताजी भी कुछ बोलते होंगे, क्योंकि उतने टाइम तो घर की कंडीशन भी ख़राब थी और आपने जॉब भी छोड़ दिया था, तब तो घर वाले गुस्सा हो गए होंगे आपके ऊपर।
नहीं नहीं। भाई मैं हम्म हम्म। हम्म। हाँ। अरे भाई पूछो नहीं, हुआ ये था भाई, करीबन जब मेरी जॉब छूटी थी तो उस टाइम मैं घर पे था, करीबन तीन चार चार महीने तो अप्रॉक्स मैं घर पे था।
और मैं कुछ भी नहीं करता था, सिर्फ मैं यही ऑनलाइन रिसर्च करता था कि भाई, क्योंकि मैं यूट्यूब पे वीडियोस देखता था और गूगल पे भी मतलब सर्च करता था, तो मुझे दिखता था कि ऑनलाइन लोग काम करके भी पैसे अर्न कर रहे हैं। बट मैं उस टाइम पे यूट्यूब वगैरह नहीं करता था, मतलब यूट्यूब करने की इच्छा भी नहीं थी, क्योंकि होता है ना बहुत सारे लोग कैमरा फेस नहीं कर पाते, तो मेरे अंदर भी ये चीज़ थी। दूसरी दूसरी बात ये भी थी कि भाई लोग क्या कहेंगे, दोस्त लोग मतलब थोड़ा बहुत इधर उधर बोलते भी है, उल्टा सीधा बोलते हैं, अबे यूट्यूब कर रहा है, ये कर रहा है। फैमिली भी उस तरीके की नहीं थी। तो मैंने कहा भाई यूट्यूब नहीं करना है, मुझे कोई ऐसा काम करना है जिससे मैं घर में बैठे बैठे बिना किसी से मतलब बताए अपना खुद का कुछ अर्निंग कर पाऊँ। तो मैं ऐसे ही सर्च कर रहा था। सर्च करते करते भाई क्या हुआ, थोड़े दिन बीत गए। अब पापा भी मतलब फोर्स कर रहे थे, प्रेशर डाल रहे थे कि कुछ करो कुछ करो। और ऐसा होता है ना भाई, देखो इसमें बुरा मानने वाली कोई बात नहीं है, पापा के जो हमारे फ्रेंड्स हैं वो कभी भी ये नहीं चाहते कि हम आगे बढ़ जाएं। मतलब आप समझते हो शायद इस चीज़ को, बहुत सारे लोग समझते हैं। पापा के जो फ्रेंड्स हैं वो कभी नहीं चाहते कि हम आगे बढ़ जाए। वो पापा को ऐसी ऐसी जॉब सजेस्ट करते थे कि अपने लड़के को यहाँ लगवा दो, अपने लड़के को वहाँ लगवा दो। आप ये बताओ, कोई लड़का इंटर पास आउट करके ग्रेजुएशन कर रहा हो, वो किसी चमड़ा फैक्ट्री में काम करेगा या फिर वो किसी पेट्रोल पंप में काम करेगा? आप बताओ रोहित भाई।
सही बात है, कोई नहीं करेगा।
अब जब हमने इतना पढ़ा है, और दूसरी बात ये कि भाई हमको इतना वर्क एक्सपीरियंस है कि हम कंपनियों में जॉब भी कर चुके हैं, उसके बाद हम पेट्रोल पंप में जाके जॉब करें तो पापा के फ्रेंड्स बोलते थे वहाँ वैकेंसी खाली है पेट्रोल पंप में, पेट्रोल पंप भरने वाले की कहो तो लगवा दे। एक बोलता था कि भाई चमड़ा फैक्ट्री में जगह खाली है। मैं किसी काम को बुरा नहीं बोलता, पहली बात तो ये कि, लेकिन अब जब मुझे ऊपर वाले ने इस लायक बनाया है, जब आप लोग ने मुझे पढ़ाया लिखाया है, तो मैं चमड़ा फैक्ट्री में काम करके तो फिर मेरा पढ़ाई लिखाई से बेकार है करना सब कुछ एक तरीके से।
तो आप ये freelancing जब स्टार्ट किए तो आपकी कितने महीने बाद आपकी अर्निंग हुई थी?
हुई ये भाई, हुआ ये था। फिर मैंने धीरे धीरे काम कर, जब ढूंढना चालू किया तो मुझे दो तीन जगह तो ऐसा मिला कि मुझे एकदम से लगने लगा कि भाई अब तो मैं पैसे कमाने लगा, लेकिन वो कंपनियां फ्रॉड निकली। बल्कि मैंने वहाँ पे कुछ दो तीन हज़ार रुपये भी अपने फंसा दिए थे, तो वो कंपनियां निकल गई फ्रॉड। जब मेरे पैसे फंस गए वहाँ से, तो मैंने फिर एक निश्चय ये ले लिया कि भाई अब मैं काम करूँगा तो ऑनलाइन ही करूँगा और ऑनलाइन से ही पैसे कमाऊँगा। तो थोड़ी सी जब मैंने और रिसर्च करी तो गूगल पे मुझे एक कंपनी मिली जिसका नाम था टेलस इंटरनेशनल। तो थोड़ा मैंने उसके बारे में रिसर्च किया तो मुझे पता चला कि जितने भी बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, just like Google, Amazon, Walmart, Flipkart और और भी मतलब बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जिनका काम टेलस इंटरनेशनल देखती है, बैकएंड का जितना भी वर्क होता है। तो वहाँ पे वो क्या होता है, इंडिया के लिए और रशिया के लिए, यूक्रेन के लिए और मतलब जितनी भी कंट्रीज़ हैं उनके लिए अलग अलग प्रोजेक्ट्स निकालती है। जस्ट लाइक कि भाई हमारे यहाँ इंडिया में अमेजॉन अलग चलता है, अमेजॉन डॉट इन, ठीक है। इसी तरीके अलग अलग कंट्रीज़ में अलग अलग प्लेटफॉर्म चलते हैं, बस ये है कि उसका यूआरएल थोड़ा चेंज होता है, तो हर कंट्री के लिए वो लोग अलग अलग प्रोजेक्ट्स निकालते हैं। तो मैंने उसको सर्च किया, मुझे वहाँ से दो तीन प्रोजेक्ट ऐसे दिखे जो मतलब मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं इनको कर सकता हूँ। और अच्छी बात इस कंपनी की ये है कि यहाँ पे अगर आप ट्वेल्थ पास आउट भी हो तो भी आप यहाँ से भाई अर्निंग कर सकते हो। इसमें कोई स्पेशल रिक्वायरमेंट नहीं कि आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, आपको कोडिंग आनी चाहिए, आपका नेटवर्क ऐसा होना चाहिए, मतलब आपकी कोई एजुकेशनल बैकग्राउंड ऐसा कोई टेक्निकल नहीं भी हो तो भी आप कर सकते हो।
कुल मिला के स्किल होनी चाहिए आपके पास, स्किल होनी चाहिए पैसे कमाने के लिए यहाँ पर।
तो फिर जब मैंने हाँ हाँ स्किल होनी चाहिए। दूसरी बात यह कि इंटरनेट की थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि भाई ये जितना भी काम यहाँ पे होता है वो इंटरनेट से रिलेटेड होता है। लेट एग्जांपल मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे बेसिकली वर्क क्या होता है। जैसे गूगल एड्स, ठीक है, गूगल एड्स एक गूगल का अलग प्रोडक्ट है, ठीक है, और गूगल एक अलग प्रोडक्ट है, सर्च इंजन है। तो गूगल के लिए अलग प्रोजेक्ट निकलता है, गूगल एड्स के लिए अलग प्रोजेक्ट निकलता है, यूट्यूब के लिए अलग प्रोजेक्ट निकलता है। ये सारे प्रोजेक्ट्स इसके अंदर में आते हैं। मतलब कि इन लोगों ने, मतलब इस कंपनी ने कॉन्ट्रैक्ट ले रखा है यूट्यूब से, गूगल से, गूगल एड्स से, हर किसी से कॉन्ट्रैक्ट लेके रखा हुआ है। और जितना भी इनका बैकएंड का वर्क होता है, अब जैसे जस्ट लाइक कि एक मैं प्रोजेक्ट की आपको बात बता रहा हूँ, गूगल एड्स का एक प्रोजेक्ट है जिस पर मैं अभी भी काम करता हूँ, पहले भी करता था। तो इसमें होता क्या है, जस्ट लाइक किसी ने मान लीजिए सर्च किया आईफोन 11, ठीक है, गूगल पे, तो जैसे ही कोई आईफोन 11 सर्च करेगा तो उसके नीचे बॉक्स बॉक्स करके बन के नहीं आ जाते, खूब सारे फ़ोन्स आ जाते हैं। तो स्टार्टिंग में तो आईफोन 11 ही आएंगे, लेकिन थोड़ा थोड़ा जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो हो सकता है सैमसंग नोट 22 अल्ट्रा भी आ जाए, हो सकता है ओप्पो का कोई मॉडल आ जाए। तो इसको रैंक करना होता है हम लोगों को रेटिंग देके। बेसिकली होता क्या है, जब किसी ने सर्च किया आईफोन 11 और नीचे आ गया एग्जैक्ट आईफोन 11, तो हम उसको रेटिंग देंगे कि भाई वेरी गुड, ये एकदम गुड है इसके लिए, क्वारी के लिए। अब जैसे मान लो किसी ने सर्च किया आईफोन 11 और हमको नीचे प्रोडक्ट दिख रहा है ओप्पो रेनो का कोई मॉडल, लेट एग्जांपल की आईफोन 11 जो है वो 64,000 का है और 64,000 के आसपास की प्राइसिंग का कोई ओप्पो का फ़ोन दिख गया, तो हम उसको बोलेंगे सब्सटीट्यूट। सब्सटीट्यूट का मतलब हम उसको 100 में से 100 रेटिंग नहीं देंगे, हम उसको 100 में से 75 ही रेट करेंगे, क्योंकि उसने प्रोडक्ट तो दिखाया बट अल्टरनेट दिखाया, ठीक है, इस चीज़ को आप समझ रहे हो। इसी के बाद अगर मान लो किसी ने सर्च किया आईफोन 11 और हमको प्रोडक्ट में दिख रहा है एयरबड्स, आईफोन के एयरबड्स आते हैं, तो उसको हम रेट करेंगे भाई जैसे कि 100 में से हम उसको 25 या 30 ही रेट करेंगे, इसलिए उसको 25 और 30 रेट करेंगे क्योंकि वो भी आईफोन का ही एक प्रोडक्ट है। अगर कोई बंदा आईफोन 11 सर्च कर रहा है तो हो सकता है मे बी वो आईफोन के एयरपॉड्स भी खरीदना चाहे।
अच्छा एक बात बताइए कि ये सब जब आप रेटिंग करते हो तो उस रेटिंग के आपको पैसे कैसे मिलते हैं आप सभी को?
तो इसको हम मतलब
फिर मैं आपसे पूछूंगा कभी कोई स्टार्ट कैसे कर सकता है, लेकिन उससे पहले बताइए कि पैसे कैसे मिलते हैं आप सभी को।
तो बेसिकली पैसे भाई यहाँ पे ऐसे मिलते हैं कि अगर इसमें हर प्रोजेक्ट के अलग अलग पैसे में अलग मतलब हर प्रोजेक्ट में अलग अलग तरीके से पैसे मिलते हैं। किसी प्रोजेक्ट में आपको पर आवर का 4.5 डॉलर मिलता है, किसी प्रोजेक्ट में आपको पर आवर का फाइव फाइव डॉलर या साढ़े पाँच डॉलर मिल सकता है, किसी प्रोजेक्ट में आपको हो सकता है तीन डॉलर ही मिले। ये प्रोजेक्ट की अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है, जिस प्रोजेक्ट में जितना वर्क होगा उसी हिसाब से वहाँ पे आपको पैसे मिलेंगे। लेकिन मोस्टली इंडिया टेलस इंटरनेशनल के अंदर इंडिया के जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उसमें साढ़े चार डॉलर के आसपास मिलता है। और अगर आप दिन भर में पाँच छः घंटे काम कर लेते हो तो भाई फोर सिक्स या ट्वेंटी फोर करीबन भाई आप कुछ नहीं करोगे तो भी पंद्रह सौ रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये तक पर डे का अर्न कर सकते हो। लेकिन यहाँ थोड़ी सी डेडिकेशन और मेहनत देनी पड़ती है। यहाँ पे एक घंटे का मतलब ये नहीं कि आप उसी एक घंटे में चाय भी पी रहे हो, उसी एक घंटे में मतलब वॉशरूम भी जा रहे हो, ऐसा नहीं है। एक घंटे का मतलब टाइमर चलता है, एक घंटे तो एक घंटे, ये होता है भाई।
अच्छा, ये सब कोई अगर स्टार्टिंग में इसके बारे में नहीं जानता तो अगर इसके बारे में वो स्टार्ट करना चाहता है तो ऐसा काम जो Freelancing आप कहते हो, अगर वो स्टार्ट करना चाहता है तो स्टार्टिंग करने के लिए उसे क्या-क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, क्या-क्या उसे चाहिए, कैसे वो स्टार्ट कर सकता है?
हाँ। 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 बिल्कुल बताता हूँ भाई। देखो पहली बात तो ये कि टेलस इंटरनेशनल मैं आपको कंपनीज बता सकता हूँ, आप खुद सर्च कर सकते हो। पहली हो गई हमारी टेलस इंटरनेशनल जो टॉप पे आती है, फिर आती है हमारी Appen, A double P E N Appen, third आ third आ जाती है हमारी वन फॉर्मा, वन फॉर्मा भी एक ऐसी कंपनी है। चौथी आ जाती है हमारी क्लिक वर्कर, क्लिक वर्कर आ जाती है, उसके बाद आ जाती है हमारी वी लोकेलाइज। तो ये जितनी भी कंपनीज हैं ये बड़े बड़े ब्रांड्स की जो है कॉन्ट्रैक्ट लेती हैं, उनके बैकएंड का वर्क करती है। मैंने आपको सारे कंपनीज के नाम बता दिए हैं, और भी कंपनीज हैं। और इसमें जो बेसिक रिक्वायरमेंट होती है वो होती है रोहित भाई कि आपके पास एटलीस्ट एक लैपटॉप होना चाहिए और एक जियो का अगर सिम है आपके पास तो भाई आप आराम से यहाँ पे घर बैठे बैठे पैसे अर्न कर सकते हो। मैं अगर खुद अपनी बात बताऊं रोहित भाई तो मैंने अपनी शुरुआत करी थी, आपने वो देखा होगा मुलायम सिंह सरकार वाला लैपटॉप, तो मैंने मैंने अपनी स्टार्टिंग उसी लैपटॉप से करी थी, कोई भी दिक्कत नहीं हुई थी। मैं अगर आज भी मेरे पास अगर कोई अल्टरनेट में लैपटॉप या पीसी नहीं है तो मैं उसमें आज भी काम कर सकता हूँ। खैर अभी तो मेरे पास लैपटॉप भी है, पीसी भी है, बट मैं उससे ही मैंने स्टार्ट करी थी। आज भी अगर कोई चाहता है तो दो जी बी रैम का अगर उसके पास लैपटॉप है तो भाई इनफ है, वो उससे काम कर सकता है। और जियो का सिम तो भाई आजकल पूरी दुनिया के पास है, तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात आई नहीं।
अच्छा, आपको ये सब स्टार्ट करने के लिए, किसी को स्टार्ट करने के लिए ये सब क्या किसी वेबसाइट पे जाकर रजिस्टर करना पड़ता है, कैसे स्टार्ट करता है वेबसाइट पे वो?
हम्म हाँ भाई देखो इसमें रजिस्टर करना होता है, मतलब एक तरीके से जैसे मैंने आपको कंपनीज के नाम बताए तो उन्हीं कंपनीज पे वेबसाइट में आपको जाके इंडिया लोकेशन को सर्च करके भाई आपको देखना होता है कि अभी इंडिया के लिए कौन-कौन से प्रोजेक्ट्स ओपन है। ठीक है, आप जब उन प्रोजेक्ट्स पे जाओगे उसका डिस्क्रिप्शन रीड करोगे, आपको पता चलेगा कि भाई इस प्रोजेक्ट में मेरी रुचि है, मैं इस काम को कर सकता हूँ, तो वहाँ जाके आप उस प्रोजेक्ट को अप्लाई कर दो।
अप्लाई करने के बाद ये कंपनीज आपको गाइडलाइंस प्रोवाइड कराती हैं। गाइडलाइंस का मतलब पढ़ने के लिए थोड़ा मटेरियल देती हैं। अब भाई वो पहले आपको ये तो जज करेंगे ना कि आप उस लायक भी हो कि नहीं, ऐसे ही किसी को तो हायर नहीं कर लेंगी। तो वो आपको गाइडलाइंस देती हैं। गाइडलाइंस देने के बाद आप उन गाइडलाइन को अच्छे से पढ़ लो, रिवाइज कर लो, जैसे एक शॉर्ट टेस्ट होता है। उसके बाद आपसे वो टेस्ट लेगी। टेस्ट में बिल्कुल वैसा ही इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा जैसे कि भाई आपको रियल में वर्क करना है, ठीक है। उसके बाद आप अगर उस टेस्ट को क्लियर कर लेते हो, उसका एक थ्रेशोल्ड होता है। अगर जैसे किसी का किसी प्रोजेक्ट का थ्रेशोल्ड है सेवेंटी परसेंट, किसी मतलब प्रोजेक्ट का थ्रेशोल्ड है एटी परसेंट, तो अगर आप उस थ्रेशोल्ड को क्लियर कर लेते हो तो भाई आप जो है वहाँ पे प्रोजेक्ट में एनरोल हो सकते हो। और पर घंटे का साढ़े चार डॉलर से लेके पाँच डॉलर या तीन डॉलर, अलग अलग प्रोजेक्ट के अलग अलग रिक्वायरमेंट है। मैं अगर रोहित भाई अपनी बात करूँ तो मैं करंट टाइम में चार प्रोजेक्ट्स पे वर्क कर रहा हूँ। अलग अलग मतलब दो कंपनीज हैं, एक टेलस और एक एपन, इनके दो दो प्रोजेक्ट्स मेरे पास हैं। जिसका एक प्रोजेक्ट मैंने अपने सिस्टर को पास करके उसको समझा बुझा के, मतलब मैंने उसको पूरा डिटेल में पढ़ाया समझाया और अपनी बहन को दे दिया, तो वो भी अपने खाली समय पे उन उस प्रोजेक्ट से आराम से भाई पंद्रह से बीस हज़ार रुपये अर्न कर लेती। वो सिर्फ एक प्रोजेक्ट पे वर्क करती है।
और आप महीने में ये सब काम करके आप अगर राउंड फिगर में बताना चाहें जिसमें आप जिसमें आप कंफर्टेबल हो, तो आप महीने का अर्निंग कितना कर लेते हो?
हम्म हम्म भाई अगर मैं सिर्फ इंडिविजुअल अपनी बात करूँ तो मेरा हर मंथ का पचास से साठ हज़ार रुपये हो जाता है। और अगर मैं दीदी का भी मिला लूँ, अपनी सिस्टर का भी, तो सत्तर आप मान सकते हो।
देख रहे हो,
और अगर पीक है ये तो, और ये ये रोहित भाई ये मतलब एक नॉर्मल है, ठीक है। जैसे कि अब कोई फेस्टिवल आएगा जस्ट लाइक दीपावली या फिर क्रिसमस, इसमें क्या होगा, अर्निंग और बढ़ जाएगी, क्योंकि यहाँ पे फिर क्या होता है, कंपनीज आपको ओवर टाइम करने की अपॉर्चुनिटी देती है। जस्ट लाइक कि भाई हर हफ्ते आपको यहाँ पे नॉर्मल डेज में बीस घंटे काम करना होता है, तो आप फोर पॉइंट फाइव इंटू ट्वेंटी करके जोड़ लीजिएगा एक प्रोजेक्ट का, ठीक है। अब जैसे ही भाई कोई त्यौहार आया, त्योहारों में क्या होता है कि क्वारीज बढ़ जाती है, लोग गूगल पे सर्च करने लगते हैं प्रोडक्ट्स के बारे में और गिफ्ट्स खरीदने लगते हैं खूब सारे, तो उसमें क्या होता है गूगल के ऊपर काम बहुत ज़्यादा आ जाता है। तो ऐसे केस में हमारे पास भी काम बहुत ज़्यादा आ जाता है। वो कहते हैं कि अब बीस घंटे से ज़्यादा आप जितना मन हो उतना काम कर लो, तो उस टाइम पे हम लोग पूरा पूरा दिन लगे रहते हैं। और भाई कभी कभी ऐसा भी होता है कि अस्सी नब्बे भी पहुँच जाता है।
देख रहे हो आप लोग, मतलब कि घर बैठे बिना किसी के पास जाए, बिना कहीं गिड़गिड़ाए आप सत्तर से अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार रुपये कमा रहे भाई, ये देख रहे हो। नॉर्मल अगर ले रहे हैं, फेस्टिवल नहीं है तो पचास साठ हज़ार रुपये ये कमा रहे हैं, केवल ये अकेले कमा रहे हैं। ये कहीं ना ऑफिस जाते हैं, नहीं कहीं इनके पास पैर पसारने की जरूरत, भैया हमको नौकरी दे दो, खुद के मालिक है, जब मर्जी तब काम करेंगे, जितना मर्जी उतना काम करेंगे, पैसे कमा रहे हैं। यहाँ तक कि इनकी वीडियो बनाने की भी जरूरत नहीं है, बहुत लोग वीडियो नहीं बना पाते, इन्होंने सही कहा कि कुछ लोग फेस का वीडियो नहीं बना सकते, तो वहाँ पर क्या कर सकते हो आप, ऐसे काम को स्टार्ट कर सकते हो, बस केवल उंगलियों पे लैपटॉप पे काम करके आप पैसे कमा सकते हो, जो कि एक अच्छी खासी नौकरी से दस गुना बढ़िया है।
अब रोहित भाई जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे कि अभी आपने बोला कि अपने मन के मालिक हो, तो अगर मेरा मन अभी नहीं है, जस्ट लाइक कि भाई मेरे किसी फ्रेंड का कॉल आ गया कि भाई चल यार घूमने चलते हैं, या फिर मुझे कोई अर्जेंट काम है भाई मेरे साथ चल दे, तो मैं उस काम को अभी रोक के उसी काम को मैं घर आके दोबारा कर सकता हूँ। ये चीज़ है। आप सैटरडे हाँ सैटरडे संडे फ्री रहते हैं, मतलब यहाँ पे मोस्टली काम सैटरडे तक इंसान फ्री हो जाता है, तो पूरा सैटरडे अपना, संडे अपना। और अगर देखो रोहित भाई, जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरा एक खुद का यूट्यूब चैनल भी है आकाश रेगजार नाम से, तो अगर कोई बंदा उस चीज़ को सीखना चाहता है कि यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है, यहाँ पे रिज्यूम, एक चीज़ और मैं रोहित भाई बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जितने भी प्रोजेक्ट्स होते हैं, जब वहाँ पे रिज्यूम सबमिट किया जाता है तो उस रिज्यूम का जो फॉर्मेट होता है वो थोड़ा इंडियन फॉर्मेट से थोड़ा डिफरेंट होता है, ठीक है। वो मतलब फॉरेन की ये सारी जॉब्स हैं तो वो उसका फॉर्मेट भी थोड़ा प्रोफेशनल होता है। तो वो सारी चीज़ें किस तरीके वहाँ पे आपको रिज्यूम सबमिट करना है, किस तरीके आपको वहाँ पे अप्लाई करना है, हर प्रोजेक्ट की क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, उसकी गाइडलाइंस पढ़ के सारी चीज़ पे हर प्रोजेक्ट की एक एक डेडिकेटेड वीडियो मैं अपने चैनल पे डालता हूँ, ताकि लोग जो है भाई उस वीडियो को देख के वहाँ पे अप्लाई करें, तो मैं लोगों को शेयर करता रहता हूँ।
अच्छा, एक बात बताइए हमको कि आपने अभी ये काम करके, इसे आप freelancing बोलते हो या फिर कुछ भी बोलो, freelancing करके आप कितना, मतलब क्या क्या अचीव किया है आपने और कितने टाइम में ये सब आपने अचीव किया है?
हाँ। हम्म। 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 भाई अभी देखो मुझे एग्जैक्ट अगर मैं फिगर की बात करूँ तो मैंने अभी सिर्फ दो साल हुए मुझे पैसे कमाते हुए, लगभग मैंने ढाई साल से ये काम चालू किया है, लेकिन पहले महीने की सैलरी आने के लिए मुझे मैंने साढ़े तीन महीने वेट किया था, ठीक है। पहले ढाई महीने मैंने लगातार काम किया, तब मुझे पहले महीने की सैलरी मिली थी। उसके बाद से वो साइकिल मेरी चलती चली आ रही है आज तक। और लगभग एक डेढ़ महीना मेरा एग्ज़ाम वगैरह देने में और क्या कहते हैं प्रोजेक्ट को क्लियर करने में लग गया था, तो अप्रॉक्स तीन साढ़े तीन महीने मेरे उसमें निकल गए थे, तो मैं उसको काउंट नहीं करूँगा। अब अगर बात करी जाए भाई achievement की, तो आप मेरे पीछे एक पीसी देख रहे हो, ये पीसी मैंने फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का लिया था विद ग्राफिक कार्ड, और इसमें अभी मैंने थोड़ा बहुत काम और करवाया, इसमें रैम वगैरह बढ़वाई है। तो ये अभी की अगर बात करें इसकी वैल्यू की, तो ये पचपन हज़ार रुपये का मेरा सिर्फ पीसी है। अभी मैंने दीपावली में एक आसूस का लैपटॉप लिया था, जिसका स्क्रीनशॉट मैं रोहित भाई को दे दूंगा, तो वो भी आप देख सकते हो। और फ्रेंड्स अगर उसकी बात करें तो वो मुझे पड़ा था थर्टी फाइव थाउजेंड का। और अभी मैंने रिसेंटली पिछले महीने एक D S L R camera लिया है, कैनन मार्क कैनन दो सौ डी मार्क टू, और विद पचास एम एम लेंस, तो उसका करीबन मुझे कॉस्ट पड़ा था सिक्सटी फोर थाउजेंड रुपीज़। और मैंने अपना थोड़ा बहुत मतलब YouTube पे वीडियोस भी बनाता हूँ, तो मैंने इसमें सेटअप में थोड़ा पैसा लगाया, जैसे कि मेरे सामने लाइट जल रही है, और भी मतलब छोटा मोटा अगर बात करें तो मैंने यहाँ पे दो लाख रुपए के आसपास इन्वेस्ट किया है। अभी प्लान चल रहा था मेरा आईफोन लेने का, लेकिन फिर मैंने कुछ सोचा कि आईफोन से मेरा अभी कोई ऐसा काम रुक नहीं रहा है, लेकिन हाँ मेरा जल्दी प्लान है कि मैं आईफोन भी लेने वाला हूँ।
और ये अभी तक टोटल अगर बात करें राउंड फिगर में, तो आपने दो साल में नियर अबाउट कितना पैसे कमा लिए होंगे टोटल में?
हम्म।
भाई अगर ऐसे राउंड फिगर की बात करी जाए तो
दस बारह लाख हो गया होगा कि नहीं?
बताना भाई, अगर इन दो सालों में राउंड फिगर की बात करी जाए तो कुछ नहीं तो भी हाँ आप आराम से नौ दस तक मान सकते हो, थोड़ा बहुत इससे कम ज़्यादा भी हो सकता है, बट हाँ इतना एग्जैक्टली होगा ही होगा।
अच्छा अच्छा।
हम्म।
तो देख रहे हो भाई, ये है भाई, आप देखो अपने इस ढक्कन को जितना खोलोगे, अपने दिमाग के ढक्कन को जितना खोलोगे, उतना ही ज़्यादा आपके रास्ते दिखेंगे, आपको उतना ज़्यादा पैसे कमाने के सोर्स दिखेंगे। क्योंकि ज़माना बदल गया ना भाई। पहले क्या था, आज जब ऑनलाइन नहीं था तो पहले भाई चलो डॉक्टर बन जाओ, इंजीनियर बन जाओ, या फिर कहीं जाके जॉब कर लो, ऑफलाइन में दुकान खोल लो, किसानी कर लो, ये सब पहले चलते थे, ट्रेंड वो था। लेकिन अब ज़माना आपका खेती नहीं रह गया है, अब ट्रेंड हो गया है आपका सोशल मीडिया, आप ऑनलाइन से पैसे कमा सकते हो। बात करें उन्नीसवीं शताब्दी में तो किसानी, किसानी सबसे बड़ा रोजगार था लोगों का भाई, जिसके पास ज़्यादा खेत रहता उसकी लोग वैल्यू करते थे। उसके बाद फिर नौकरी की वैल्यू आया कि भाई जो इंजीनियर हो गया, जो डॉक्टर हो गया, उसकी वैल्यू है। अभी तो डॉक्टरों की वैल्यू है, लेकिन इंजीनियर की वैल्यू एकदम डाउन हो गई है। अब इतने टाइम ट्रेंड में भैया कि जो ऑनलाइन अर्निंग कर रहा है उनकी वैल्यू हो गई है। अब आने वाले समय में ऑनलाइन अर्निंग वालों का ये ट्रेंड आने वाला है। तो अभी से भाई अपने अपनी दुकान खोल लो, सीखो, पैसे कमाओ। आई होप इन्होंने जो बताया आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपका कोई डाउट हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।